सो हेलो दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि e श्रम कार्ड जिन लोगों का पैसा नहीं आया है उनका कब तक आएगा, ये बहुत ही बड़ा क्वेश्चन है और बहुत से भाई बहन हमेशा पूछते रहते हैं। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं और आपका कौन सा गलती हुआ था, किस गलती की वजह से आपका पैसा नहीं आया है, वो इस वीडियो में आपको आज पता लग जाएगी। और इस वीडियो को देखने के बाद फाइनली आपको कोई वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यूट्यूब पे आपको हज़ारों लाखों वीडियो मिलेंगे, बट आपको सही चीज़ बताऊंगा। तो भरोसा करते हैं तो वीडियो के साथ बने रहें और अच्छे से वीडियो को देखते रहें। तो यहाँ पर देखिए आपको कुछ लिखा मिला है और इसको आपको ध्यान से देखना है, पढ़ना है। लिखा है कि ई श्रम कार्ड कोविड महामारी के चलते हुए कमज़ोर वर्ग के लोगों को बहुत ही बुरी हालत का सामना करना पड़ रहा है, बिल्कुल सही बात है। और ऐसे में उत्तर प्रदेश सरकार ने असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले जो मजदूर भाई हैं, जो गरीब भाई हैं, डेढ़ करोड़ श्रमिकों को पंद्रह सौ करोड़ रुपए का रख रखाव भत्ता जो है प्रदान किया है। जिन्होंने अपना registration जो है ई श्रम योजना के अंतर्गत किया था, उन्हें लाभ मिलना शुरू हो गया है। हालांकि यहाँ पर अगर हम बात करें, यूपी सरकार ने विधानसभा चुनाव से पहले सरकार के उन सभी खातों में जो है भत्ता जारी कर रही है जिनके पास ई श्रम कार्ड है। अर्थात सरकार ई श्रम कार्ड रखने वाले श्रमिकों के खाते में भरण पोषण भत्ता जारी कर रही है। तो इसके अंतर्गत योग्य श्रमिक जो है उनके खाते में पैसे आने शुरू हो गए हैं। अब यहाँ पर बात की जा रही पाँच सौ रुपये की, तो पाँच सौ रुपये का भुगतान किया जाएगा। फिलहाल श्रमिकों के खाते में एक हज़ार जमा किया गया है, यानी कि एक हज़ार भेजा गया है, तो आपके खाते में भी एक हज़ार रुपये आने चाहिए। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि आपके खाते में क्यों नहीं आ रही है। तो सिंपली दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा है कि यूपी सरकार ने विधानसभा चुनाव से पहले सरकार को उन सभी खातों में जो है ई श्रम कार्ड के पैसे भेज रही है। तो सबसे बड़ी बात जो यहाँ पर आपको जानने वाली ये है दोस्तों कि भरण पोषण के अंतर्गत सरकार को जो डाटा वेरीफाई हो रहे हैं, वेरीफाई कैसे हो रहे हैं, क्यों हो रहे हैं, वो हम आपको अभी बताते हैं। तो उन्हीं के खाते में पैसे भेजे जा रहे हैं। वेरीफाई आजकल जितना भी, चाहे स्कॉलरशिप का पैसा हो, चाहे कोई भी पेमेंट हो दोस्तों, तो वो पेमेंट आजकल आधार कार्ड के द्वारा वेरीफाई होता है। तो जिन भाइयों का, जिन बहनों का, जिन भी बुजुर्गों का आधार वेरीफाई नहीं हो पा रहा है अकाउंट से, उनका पैसा नहीं जा रहा, वो परेशान है इसी वजह से। तो सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, पहला काम आपको बस दो काम करना है। एक काम, अपने बैंक में आपको अपना आधार कार्ड लिंक करवा लेना है। दूसरा काम ये करना है कि आपको अपने नज़दीकी जनसेवा केंद्र पर जाना है और अपना ई श्रम कार्ड को अपडेट करवाना। अपडेट का मतलब होता है जो भी उसमें गलतियां कमियां होंगी उसे सुधार करवा लेना, वो आपको नहीं बताना होगा, वो जो जनसेवा केंद्र वाला होगा वो खुद जान जाएगा। तो आप अपना ई श्रम कार्ड लेके जाइएगा, आधार कार्ड लेके जाइएगा और बैंक पासबुक अपडेट करवा लीजिए, आपका पैसा शत प्रतिशत आने लगेगा, आप निश्चिंत रहें। तो बस आज के लिए इतना ही था। बातें समझ में आ गई हों तो ठीक है, अगर नहीं समझ में आई हो तो कमेंट सेक्शन में पूछिएगा और जो भी आपके प्रश्न हैं वो हमें ज़रूर बताइएगा। तो बस आज के लिए इतना ही दोस्तों, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब बिल्कुल कर लीजिएगा, बिल्कुल फ्री होता सब्सक्राइब करना और महत्वपूर्ण सूचना से आप वंचित नहीं रह पाएंगे। तो आपने सब्सक्राइब कर लिया होगा लाल वाले बटन दबा के। तो चलिए आज के लिए इतना ही, नमस्कार, जय हिंद।